मुझको लगता है हार्दिक आपको राहुल पसंद है।
हाँ पसंद तो है, राम अच्छा है, क्या नाम बड़ा है, राहुल गांधी की बात कर रहे हो?
हाँ? हाँ।
अच्छा, मैंने सोचा मेरे पास वाले राहुल की बात कर रहे हो आप। अच्छा, क्योंकि मेरे का अंकल,
नहीं यहाँ गुजरात में तो हितेश जिग्नेश ज़्यादा होते हैं।
अरे नहीं नहीं नहीं, राहुल कहाँ गया? ये ये राहुल भी है।
एक राहुल यहाँ भी है।
हाँ, इसलिए मैंने कहा क्योंकि वो सब काम मेरा वही कर रहा है, तो मैंने कहा राहुल पसंद है मुझे।
लेकिन हार्दिक अगर नाम की बात करते हैं तो आपका नाम आने के बाद पहले ऐसी एक सोशल मीडिया पे कमेंट चली थी कि बीजेपी ने हार्दिक लिखना छोड़ दिया है, किसी को भी इनविटेशन भेज।
हाँ, भाव बिना लिखा था उन, उन लोगों मैं दो चार जगह देखा भाव भीनु आमंत्रण, मतलब हार्दिक स्वागत नहीं लिखेंगे। और वो भी क्या वो चीफ मिनिस्टर जब मुख्यमंत्री बने थे विजय रूपाणी, उन्होंने भी नहीं लिखा था कि हार्दिक आमंत्रण या हार्दिक स्वागत है। अच्छी बात।
हार्दिक शब्द ही भुलवा दिया मतलब बीजेपी को। तो अब आप हैं क्या किसान हैं, आंदोलनकारी हैं, नेता हैं, स्टूडेंट हैं, बर्गर खाने वाले स्टूडेंट हैं, हैं क्या?
आंदोलनकारी है, स्टूडेंट है। नहीं, मैं एक्चुअली अभी एलएलबी कर रहा हूँ और मैंने कभी बर्गर खाया नहीं है। और मैंने भी घर पे आइसक्रीम कम से कम बारह बार कक्षा पढ़कर जब मैं कॉलेज गया तब मैंने आइसक्रीम खाई थी। हमने कभी आइसक्रीम नहीं देखी थी घर में, क्योंकि उस प्रकार से घर का घर का माहौल था। कभी स्कूल टाइम जाते तो कभी दस रुपये पंद्रह रुपये नहीं दिए, जा बेटा आज इस बार तू कुछ अच्छा खाना बाहर जाके, या पकौड़ी खाना या गोलगप्पे खाना। तो सब परिवार ऐसा ही है।
हार्दिक एक बात मुझे जाननी है आपसे कि हर किसी को पता है कि आंदोलन आप करते हैं, आप सरकार के सामने ये सारी चीज़ें कर रहे हैं, रिजर्वेशन आपका प्रमुख मुद्दा है, लेकिन जो बात लोग नहीं जानते, ये रास्ते आए कैसे, आप आंदोलन के रास्ते कैसे चढ़ गए?
मैंने बहन वाला बोला था, मैंने बहन वाला जो मुद्दा है और इस मुद्दे पर ही बात कर रहे हैं।
बहन वाला है ना, बहन वाला है। हाँ।
मुझे इतना मालूम है, आपको भी मालूम होगा, आपका आपके भी बेटे पढ़ाई करते होंगे, कितना खर्चा होता है अभी पढ़ाई में, बहुत ज़्यादा।
हम्म। बहुत ज़्यादा।
तो वही तो दिक्कत है, इसलिए तो लड़ रहे हैं कि आने वाले पीढ़ी में खर्चा ना हो ज़्यादा।
पर आप पाटीदारों के लिए सिर्फ़ लड़ रहे हैं।
नहीं नहीं नहीं, बात पाटीदारों की करते लेकिन फायदा सबको करवाते हैं।
अरे कहाँ आप आरक्षण कराएँगे तो पाटीदारों को फ़ायदा होगा।
नहीं बिल्कुल, अभी तक एक एक हज़ार करोड़ का जो यहाँ स्वावलंबन योजना निकली थी गवर्नमेंट की, उसमें सब समाज की बात थी।
हाँ।
उसके बाद ईबीसी की बात आई तो जो बिना आरक्षित जाति सबको फायदा हुआ था।
अच्छा एक बात बताइए, हमेशा इतने गुस्से में रहते हैं क्या? या घर में हँसते बसते हैं, कोई गुजराती गाना गाते हैं, कुछ गाते हैं? बताइए गुजरात की क्या, गुजरात की मिट्टी क्या है?
नहीं नहीं नहीं, ऐसा ऐसा कुछ नहीं गाते, ऐसा कुछ गाते नहीं है।
हाँ।
लेकिन इतना ज़रूर मैं कहता हूँ कि गुजरातियों के लिए अच्छा करना है।
हम्म।
जब गुजरातियों के लिए अच्छा होगा, सबके लिए अच्छा हो जाएगा, तो मैं कहूँगा मुझे भारतीयों के लिए अच्छा करना है। बस गुजरात के निर्माण से देश के नवनिर्माण तक पहुँचना है।
हार्दिक ये पॉलिसी तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपनाई थी, पहले गुजरात की बात कर रहे
कौन सी?
हाँ, अस्मिता से जोड़ दो, गुजराती अस्मिता से जोड़ दो, फिर
थे, फिर देश की बात कर रहे थे।
एक बड़ी बात कहता हूँ, ए, एक एक बड़ी बात करता हूँ, मैंने अभी तक नहीं कही।
दिल्ली पे नज़र बना लो, वही वही राह चल रहे हैं। हाँ।
जब अटल बिहारी वाजपेयी सद्भावना की बात करते थे, समानता, हिंदू मुस्लिम सबको साथ रखो। तब अडवाणी जी अडवाणी जी ने एक रथ यात्रा निकाली थी कि नहीं नहीं हिंदू।
हम्म।
जब अडवाणी जी सद्भावना समानता की बात करने लगे तो मोदी के नहीं सिर्फ़ हिंदू। अब मोदी सद्भावना और समानता की बढ़ते योगी कहता है नहीं सिर्फ़ हिंदू। एक बड़ी पॉलिसी के साथ चलते अगर वो चल सकते हैं तो मुझे लोगों के हित के लिए क्यों नहीं चलना चाहिए?
और हार्दिक कहते हैं सिर्फ़ पाटीदार।
मैं अभी कह रहा हूँ सब सब कह रहा हूँ।
कहाँ कह रहे हैं आप? तो आरक्षण आरक्षण तो पाटीदारों को मिलेगा ना, थोड़ा ना सबको मिल जाएगा।
नहीं सबको मिलेगा सबको मिलेगा पटेलों को मिलेगा ब्राह्मणों को मिलेगा क्षत्रिय को मिलेगा सबको मिलेगा।
हार्दिक, लेकिन अगर हम देखने जाए गुजरात की बात करते हैं तो गुजरात में आपके खिलाफ बहुत सारे मामले लगा दिए। जो देशद्रोह के मामले दर्ज है, देश के अंदर करीब 10-11 मामले दर्ज है पूरे देश के अंदर, उसमें से आप पे एक मामला दर्ज किया गया है। लेकिन कहीं ना कहीं लगता है कि ये पूरा एक जो है, ये सोची समझी रज, राजनीति के तहत।
नहीं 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 ये राजनीति ने बहुत प्यार है सरकार को हम पर। मोहब्बत उसने नहीं की किसी और से कर बैठे हमसे। तेईस साल के लड़के को किसी बड़ी जगह फंसाने के काम में खुद फंस गए अच्छी तरह से।
एक बात बताइए, आजकल आप बहुत शायरियाँ करते हैं, आप ट्विटर पे भी बहुत शायरियाँ लिखते हैं,
हाँ, नहीं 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 शायरी
हाँ जरा सुना जाए इनके मुँह से। अटल बिहारी वाजपेयी को की भी कविता सुन।
याद आ गया तो आप लोगों को लगाओगे भाजपा में जाएगा। <laughs> नहीं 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 अगर कोई भी अच्छा आदमी हो मुझे अटल बिहारी वाजपेयी बहुत अच्छे लगते थे। उनकी जो बोलने का तरीका था उनकी जो कविता पंक्तियाँ थी तो उनको याद करना कोई दुख और बड़ी बात नहीं। लेकिन ये शायरी वायरी के चक्कर में मैं नहीं पड़ा क्योंकि ऐसा कोई मौका ही नहीं मिला शायरी के चक्करों में पड़ने का।
लेकिन चार पंक्तियाँ तो सुना ही सकते हैं आप हमें।
मुझे सच बताओ मैं पढ़ाई लिखाई में इतना होशियार नहीं था। और मुझे मेरे पास इतने सारे पर्सनल सेक्रेटरी आईएम वाले स्टूडेंट है नहीं कि मोदी की तरह सब वो दिए और बाद में वो पढ़ ले बाद में जाकर बोले ये मुझे आता नहीं है।
लेकिन हार्दिक, जब आप ट्वीट करते हैं, आपकी क्या ट्वीट कोई और मैनेज करता है या आप ही खुद करते हैं?
नहीं नहीं मैं मैं खुद ही करता हूँ। कई बार ये सारी जो कविताएँ होती है वो मुझे कहीं से लेनी पड़ती है और जब मुझे अच्छा लगे कि नहीं इसने कुछ अच्छा रखा है तो मेरी भी जिम्मेवारी बनती है उसकी बातों को मुझे कहीं और ले जाना चाहिए। लेकिन आ, आ, मुझे लगता है कई मीडिया वाले लिखते हैं उसके अंदर कि हार्दिक की हिंदी अच्छी नहीं है और बात करते हैं बड़ी बड़ी तो मतलब मैं खुद ही लिखता हूँ ये तो तय हो गया ना।
हाँ। चलिए ठीक है। ये बताइए बीजेपी जीत गई तो तेरा क्या होगा हार्दिक?
कहीं नहीं क्या होगा अपना क्या कर लेंगे वो लोग कहीं ना फिर वही खेती किसानी सर्विसेबल पंप में लग जाऊँगा कुछ ना।
अरे आप तो यहाँ के अरविंद केजरीवाल बनना चाहते हो।
अच्छा मतलब आप बनाना चाहते हैं मुझे नहीं आता मैं बिल्कुल बनूँगा।
नहीं नहीं हम लोग क्या बनाए? आ, आप जिस तरह की राह पे चल रहे हो आप तो पॉलिटिक्स में फुल फ्लेज आप तो नेता बन गए हो।
एक चिमन भाई चिमन भाई यहाँ के सीएम थे तब उनको किसी मीडिया वालों ने पूछा था कि आप कब तक इस तरह से अच्छे रहोगे?
हाँ हाँ।
तो उसने एक बड़ा कमाल का जवाब दिया था और मैंने उनकी दो बुक है सूर्य पुरुष एक और सूर्य पुरुष दो दोनों पढ़ी उसके अंदर लिखा है जब तक आप अच्छे हो तब तक मैं अच्छा रहने वाला हूँ।
दोनों पढ़िए। आज लेकिन आपने बोला ना कि मैं ढाई साल तक किसी पार्टी में नहीं मतलब ढाई साल के बाद नो गारंटी।
मैं ढाई साल के बाद अंजना जी आपको पूछ के जाऊँगा। ये मुझे काम
हार्दिक
नहीं मुझे
है।
हार्दिक एक बात ये बताइए, चलिए पॉलिटिशियंस की बात हो रही है तो आपका फेवरेट पॉलिटिशियन कौन है?
क्यों पूछोगे आप? हम्म।
मैं नाम दूँगा तो सच में लोग हंसेंगे।
नहीं नहीं, हम सुनेंगे ना, लोग बताइए।
बाला साहब ठाकरे,
बाला साहब ठाकरे।
बिल्कुल।
ठाकरे साहब क्यों पसंद है?
उनकी जो जबान थी बोलने की ताकत, ना कभी चुनाव लड़े लेकिन कई सत्ताओं को उन्होंने हटाया, कि बिठाया।
लेकिन उनकी आइडियोलॉजी जानते थे आप? उनकी आइडियोलॉजी क्या थी?
मुझे आइडियोलॉजी से मतलब नहीं, मैं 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 वही बोल रहा हूँ।
उनकी आइडियोलॉजी क्या थी? अरे फिर आप, आप जिस नेता को पसंदीदा कह रहे हैं बाला साहब ठाकरे की आपको आइडियोलॉजी पता है?
नहीं आप नहीं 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 नहीं, आपने ये नहीं पूछा, आपने ये नहीं पूछा, आपने ये नहीं पूछा, आपने ये नहीं पूछा क्यों पसंद कर रहे हो।
हिंदुत्व हिंदुत्व के अलावा कुछ नहीं। हम्म।
मैं उनकी आइडियोलॉजी को पसंद नहीं कर रहा, उनके सिर्फ व्यक्तित्व को, उनकी ज, उनके बोलने के तरीके को, उनके फैसले को पसंद करता हूँ।
भड़काऊ भाषण देते थे खूब,
कहाँ कब दिया उन्होंने? सिर्फ एक ही मैंने मैंने देखा है, मैंने देखा है जब उन्होंने शिवसेना की स्थापना की थी तब उन्होंने एक बड़ी बात कही थी कि महाराष्ट्र के अंदर अगर लोकशाही है तो लोकशाही तरीके से चलेगा, अगर लोकशाही को समझ नहीं आएगा तो ठोकशाही से भी चलेगा।
हजारों बार, हजारों बार।
बस इतना मुझे पसंद है, उसी आधार पर
आपको बीजेपी का हिंदुत्व पसंद नहीं है और बाला साहब ठाकरे का हिंदुत्व पसंद था।
मैं हिंदुत्व की बात ही नहीं कर रहा। देखो हिंदू, मैं हिंदू हूँ, मैं हिंदू हूँ, मुझे गर्व है मैं हिंदू हूँ।
आइडियोलॉजी के बिना नेता क्या?
हिंदू सिर्फ संस्कृति है, कट्टरता नहीं है।
तो क्या आप बाला साहब जैसे बनना चाहते हैं?
मैं बाला साहब के तरीके से फैसला लेना पसंद करता हूँ, मैं उनकी तरह ये बनना चाहता हूँ। मैं एक ऐसी शख्सियत लोगों के साथ रखकर खड़ी करना चाहता हूँ जहाँ लोगों का भविष्य हो। बस मुझे रिमोट से उनको एक सवाल करना है, जो भी सत्ता में भी आप इनके लिए करोगे नहीं करोगे, नहीं करोगे।
कुर्सी, उनकी कुर्सी पे दोनों तरफ शेर होता था, हार्दिक पटेल की कुर्सी पर क्या होगा दोनों तरफ?
अब मैंने कभी नहीं दिखाया, लेकिन मेरे यहाँ शेर है, ये मेरा तीसरा शेर,
ओ भाई साहब, ओ, ये तीसरा शेर है मतलब?
मतलब दो तो है मेरे पास, ये तीसरा है, देखेंगे अब कर।
<laughs> चलिए।
अच्छा हार्दिक, चलिए हम आपसे एक रैपिड फायर राउंड करते हैं और हम पूछेंगे आपको, नेता के नाम कहेंगे, आप हमें एक शब्द में बताइएगा उनके बारे में आप क्या सोचते हैं, ठीक है? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी,
मैंने पहले भी कहा था, अभी भी कहा, फेंकू है।
अमित शाह,
गुंडा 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 टाइप राजनीति करना, लोगों को डराना धमकाना।
लालू प्रसाद यादव,
देश के अंदर अगर किसी की जो बोली है उससे अगर कोई मुझे पसंद है तो लालू प्रसाद यादव, उसकी जो पिछड़ों वाली जो राजनीति है मुझे सबसे ज़्यादा पसंद आती है।
राहुल गांधी,
काफ़ी परिपक्व हो रहे लोग उनको सुनने का पसंद कर रहे हैं।
सोनिया गांधी,
जिन व्यक्तियों ने, उनके परिवार ने इस देश के लिए कुर्बानी दी हो, उनके खिलाफ गलत नहीं बोलना चाहिए। जिन्होंने ये कहा था कि उन लोगों की इतनी ताकत नहीं कि किसी प्रधानमंत्री के खिलाफ अपशब्द बोल सके, वो मुझे बहुत अच्छा लगा।
गुजरात की बात करें तो विजय रूपानी।
प्रवक्ता है। मतलब वो चेस का जो आगे बोलते हैं ना, वो सैनिक वो सैनिक है।
नितिन भाई,
वो बेचारा फटा हुआ स्पीकर है।
अब डिप्टी सीएम को तो ऐसा नहीं कह सकते।
नहीं, बिल्कुल बोलूँगा, जो गलत है गलत कहूँगा। मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता।
अब अब तो आप कांग्रेसी बन गए।
नहीं बना, जिस दिन बनूँगा, उस दिन सबको बोलकर बनूँगा और लोग कहेंगे वही करूँगा।